नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका blackboard में। आज हम बात करने वाले हैं तत्सम तद्भव से रिलेटेड तीस अति महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। दोस्तों ये हमारा प्रैक्टिस सेट नंबर पहला है। अगर आपने हमारे प्रैक्टिस सेट के चालीस से अधिक वीडियोज़ नहीं देखे हैं तो इस वीडियो के लास्ट में आपको पूरी playlist का लिंक मिल जाएगा, वहां से आप उन सभी वीडियोस को देख सकते हैं। दोस्तों ये तत्सम तद्भव की जो हम प्रैक्टिस सेट करा रहे हैं ये सभी परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण, चाहे वो स्टेट लेवल का एग्जाम हो, सेंट्रल लेवल का एग्जाम हो, जहां कहीं भी हिंदी पूछी जाती है उन सभी परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण है। तो बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले दोस्तों ये हमारा टेलीग्राम का चैनल है जिसे आप निःशुल्क ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपको हिंदी के वीडियोज़, नोट्स और डेली करंट अफेयर्स मिलेंगे। तो इसके लिए दोस्तों आपको करना होगा टेलीग्राम ऐप में जाके blackboard हिंदी सर्च करनी होगी, वहाँ से आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं। तो तत्सम तद्भव पे चलने से पहले दोस्तों मैं बता देता हूँ आप लोगों को कि मैंने एक ट्रिक का वीडियो ऑलरेडी बना रखा है और एक हंड्रेड प्लस इम्पॉर्टेंट जो तत्सम तद्भव है वो भी बता रखा है। तो इन दोनों वीडियोस को आप लोग ज़रूर देख लीजिएगा, playlist में आपको मिल जाएगा हिंदी ट्रिक की, तो वहाँ पे आप सारे वीडियोस को देख के और नोट्स बना सकते हैं। बाकी जो मैं आप कराने जा रहा हूँ आपको वो भी अगर आप नोट करते रहेंगे तो आपको तत्सम तद्भव में किसी भी परीक्षा में, चाहे वो किसी भी स्टेट की ही क्यों ना हो, आप अगर हिंदी पूछा जाता है तो वहाँ पर आप तत्सम तद्भव से रिलेटेड कोई भी गलती नहीं करेंगे। तो चलिए अपने पहले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। करपट शब्द का तद्भव रूप है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। तो ऑप्शन है कटरना, कपाट, कपड़ा या कपट। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी, कपड़ा। करपट शब्द का तद्भव रूप क्या होता है दोस्तों? कपड़ा होता है। ठीक है, तो जो जो इम्पोर्टेंट मैं बताते चलूँगा आप उसे नोट करते चलिए। ठीक है, तो दूसरा प्रश्न लेते हैं, एकल शब्द का तद्भव रूप है, बहुत ही इम्पोर्टेंट है दोस्तों। तो ऑप्शन है अकल, अकिल, अकेला या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी, अकेला। ठीक है, एकल का तद्भव क्या होता है? अकेला होता है। तीसरा प्रश्न लेते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तद्भव नहीं है? तो इसका मतलब दोस्तों हमें क्या पहचानना है? तत्सम पहचानना है। ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसको नोट कर लीजिएगा, ऐसे ही प्रश्न पूछे जाते हैं। तो ऑप्शन देखिए, द्वार, कपाट, क्षीर और पाँव। तो इसमें से कौन सा आंसर हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन सी, क्षीर जो होता है वो तद्भव नहीं होता, यानी कि ये क्या है दोस्तों? तत्सम है, और यही आपका आंसर हो जाएगा। तो ये दोस्तों किसका होता है? ये होता है दोस्तों खीर का। खीर का तत्सम क्या होता है? क्षीर होता है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसको भी नोट कर लीजिएगा, यही आपका आंसर भी है। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं दोस्तों। चौथा प्रश्न है, सींग शब्द का तत्सम रूप है, तो कौन सा है दोस्तों? बहुत ही महत्वपूर्ण है। ऑप्शन है श्रृंग, सिंह, श्रृंग या सिंह। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए, श्रृंग। ठीक है, और दोस्तों ये जो है वर्तनी से रिलेटेड थोड़ी इसमें दिक्कत है, ये असल में इस तरीके का लिखा जाता है। ठीक है, श्रृंग। तो अगर ऑप्शन में कहीं ये दिया गया है तो आप इसी को टिक करेंगे, अगर ये नहीं है तब आप इसको भी टिक कर सकते हैं। ठीक है, तो नोट कर लीजिएगा, वर्तनी की दृष्टि से यही शुद्ध है और इसी को आपको टिक करना है। ठीक है, पांचवा प्रश्न लेते हैं दोस्तों हम अपना, नारियल शब्द का तत्सम रूप है, तो क्या है दोस्तों? तो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। ऑप्शन है नारिकेल, नारिकेली, नारिकेल या नारिकेला।
तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए नारिकेल। नारियल का तत्सम रूप क्या होता है दोस्तों? नारिकेल होता है, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न लेते हैं हम अपना छठा प्रश्न हमारा, हुलास शब्द का तत्सम रूप है। तो क्या है दोस्तों? ऑप्शन है हिलास, विलास, हास्य या उल्लास। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी उल्लास। हुलास का तत्सम रूप क्या होता है? उल्लास होता है, ठीक है। सातवां प्रश्न लेते हैं, हल्दी शब्द का तत्सम रूप है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो ऑप्शन है हरिद्रिका, हरिद्रा, हरिद्रा या हलिद्र। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी हरिद्रा, ठीक है। हल्दी का तत्सम रूप क्या होता है? हरिद्रा। आप दोस्तों इसकी वर्तनी जरूर देखते चलिए, क्योंकि वर्तनी में ही दिक्कत होती है, क्योंकि आप इसको भी टिक कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन ये गलत है, तो आपको ये देख के चलना है कि हरिद्रा पे छोटी की मात्रा होती है, ठीक है। आठवां प्रश्न लेते हैं, मक्खी शब्द का तत्सम रूप है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो ऑप्शन है मक्षिका, माछी, मच्छी या मक्षिका। तो इसका सही क्या आंसर हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन डी मक्षिका जो होता है वो मक्खी का तत्सम रूप होता है। नौवां प्रश्न लेते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में कौन तत्सम शब्दों की जोड़ी नहीं है? मतलब आपको पहचानना है कि दोनों ही जो जोड़ी है तत्सम की ही होनी चाहिए। तो ऑप्शन देखिए, ऑप्शन ए होगा, बी होगा, सी होगा या डी होगा। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी दधी और भात, ये दोनों तत्सम की जोड़ी नहीं है। दोस्तों देखिए, दधी तो दही का होता है, लेकिन भात जो है वो क्या है? ये तद्भव है, ठीक है। तो इसको नोट कर लीजिएगा, इस कारण से ये गलत होगा, ये तत्सम की जोड़ी नहीं है। बाकी कर्म विद्या ये भी तत्सम है, मत्स्य मृग ये भी तत्सम है, ज्ञान और क्षेत्र ये भी। और दोस्तों यहाँ पे एक इम्पॉर्टेंट है, क्षेत्र का जो तद्भव क्या होता है वो खेत होता है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसको भी आप नोट कर लीजिएगा, ठीक है। दसवें प्रश्न की ओर चलते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। तो ऑप्शन है भैंस, गोबर, पर्यंक या गेहूं। तो इस इसका क्या आंसर हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन सी पर्यंक हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। पर्यंक किसका तत्सम होता है दोस्तों? तो ये होता है पलंग का, ठीक है। पलंग का क्या होता है? पर्यंक होता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ग्यारहवें प्रश्न की ओर चलते हैं दोस्तों। ग्यारहवां प्रश्न है, पक्षी का तद्भव रूप है। बहुत ही महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो ऑप्शन है पंछी, पखेरु, पंख या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन ए पंछी, ठीक है। पक्षी का तद्भव रूप क्या होता है? पंछी होता है, ठीक है। बारहवां प्रश्न लेते हैं, प्रिय का तद्भव शब्द है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो ऑप्शन है प्रिय, प्रेम, प्रिया या प्यार। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए प्रिय, ठीक है। प्रिय का तद्भव क्या होता है? प्रिय होता है। तेरहवां प्रश्न लेते हैं दोस्तों, गधा का तत्सम रूप है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो ऑप्शन है गधा, गर, गदर्भ, गर्दभ या गर्दभ। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन डी गर्दभ, ठीक है। गधा का तत्सम रूप क्या होता है? गर्दभ होता है। और दोस्तों इसकी भी वर्तनी ध्यान दीजिएगा, क्योंकि आप इसमें और इसमें गलतियां कर सकते हैं, ठीक है।
तो चौदहवें प्रश्न की ओर चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम नहीं है? नहीं है मतलब क्या बात कर रहा है, ये तद्भव शब्द की बात कर रहा है। तो तद्भव शब्द पहचानना, तो ऑप्शन ए, बी, सी या डी, कौन सा तद्भव है दोस्तों? तो ऑप्शन डी हल्दी। हल्दी जो है क्या दोस्तों है वो आपका तद्भव शब्द है। बाकी स्कंद, कपोत और ईर्ष्या ये तीनों ही क्या है दोस्तों, ये तत्सम शब्द हैं, ठीक है। पंद्रहवां प्रश्न लेते हैं अपना, नीचे दिए गए विकल्पों में से तद्भव शब्द का चयन कीजिए। तो ऑप्शन है हास्य, द्विवर, अग्नि या मुँह। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? Option D. अब अगर आपने मेरा वो ट्रिक वाला वीडियो देखा है तत्सम तद्भव का, तो आप तुरंत पहचान जाएंगे। क्यों? क्योंकि मैंने वहाँ बताया कि कहीं भी आपको अगर चंद बिंदी दिखाई दे तो आपका क्या होता है, वो होता है दोस्तों तद्भव शब्द। तो उस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा, उसमें मैंने बहुत सी ऐसी ट्रिक्स बताई हैं जिन्हें आप मात्र देखते ही पहचान सकते हैं, ठीक है। और द्विवर दोस्तों किसका होता है तद्भव? तो ये होता है देवर का, ठीक है। देवर का तत्सम रूप क्या होता है? द्विवर होता है। बहुत इंपॉर्टेंट, इसलिए मैंने आपको बता दिया। सोलहवां प्रश्न लेते हैं, गेहूं शब्द का तत्सम बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, तो ऑप्शन ए, बी, सी या डी। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन सी गोधूम। इसकी भी आप वर्तनी देख लीजिएगा, बिल्कुल यही होगा, ना कि गोधूम बी वाला ऑप्शन होगा, ये बिल्कुल ही गलत है। ऑप्शन सी ही आपका राइट हो जाएगा, ठीक है। सत्रहवां प्रश्न लेते हैं, केला का तत्सम शब्द है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो ऑप्शन फल, कंदल, कदली या मेवा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी कदली। केला का तत्सम रूप क्या होता है? कदली होता है, ठीक है। अठारहवां प्रश्न लेते हैं, नींबू का तत्सम शब्द है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो ऑप्शन है नींबू, नीम, नींव या नींबुक। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी नींबुक। नींबू का तत्सम रूप क्या होता है? नींबुक होता है, ठीक है। उन्नीसवां प्रश्न लेते हैं, घोड़ा का तत्सम रूप है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। ये जितने भी मैं प्रश्न आपको करा रहा हूँ इसमें से जो भी आपको नहीं आते हैं आप सिर्फ उनको नोट करते चलिए बस। आप देखेंगे कि जब मैं दो से तीन आपको प्रैक्टिस सेट करा लूँगा उसके बाद आपके सारे प्रश्न क्लियर हो जाएंगे और आप परीक्षा में जब भी बैठेंगे तो आपका तत्सम तद्भव से रिलेटेड एक भी क्वेश्चन रॉन्ग नहीं होगा, ठीक है, गलत बिल्कुल भी नहीं होगा। तो ये भी आप ध्यान दे के चलिए, मैं जितना बताता हूँ वो सब नोट करते चलिए, ठीक है, जो भी आपको नहीं आता है। तो ऑप्शन देख लेते हैं, घोटक, घामा, ज्ञान या घोटा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए घोटक। घोड़ा का तत्सम रूप क्या होता है? घोटक होता है, ठीक है। बीसवां प्रश्न लेते हैं, ससुर का तत्सम शब्द है क्या है, और ये बहुत ही महत्वपूर्ण ऑप्शन क्वेश्चन है। तो ऑप्शन देखिए, ससुर, स्वसुर, सुसुर या सुसुर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए स्वसुर, ठीक है। ससुर का तत्सम रूप क्या होता है? स्वसुर होता है। इक्कीसवां प्रश्न लेते हैं, अखरोट का तत्सम है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। तो ऑप्शन है खरपर, अक्षोट, अखरत या सपत्नी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी अक्षोट। अखरोट का तत्सम क्या होता है दोस्तों? अक्षोट होता है, ठीक है।
बाईसवां प्रश्न लेते हैं, आज का तत्सम शब्द है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो ऑप्शन है अजा, आजह, अद्य या आद्य। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी आद्य। अब दोस्तों आद्य इस तरीके का नहीं, इस तरीके का भी आपको मिल सकता है, तो यही आप इसी को टिक करिएगा। अगर ये ऑप्शन में नहीं दिया गया तो आप इसे भी टिक कर सकते हैं, ठीक है। तो तेईसवां प्रश्न ले लेते हैं हम अपना, बैल का तत्सम शब्द है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। ऑप्शन बलि, बलिवर्द, बलिवर्द या बछड़ा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी बलिवर्द। इसकी भी दोस्तों वर्तनी देख लीजिए, क्योंकि वर्तनी में अक्सर कंफ्यूज हो सकते हैं इसमें और इसमें, ठीक है, लेकिन ये बिल्कुल ही गलत है। ऑप्शन सी ही आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चौबीसवां प्रश्न लेते हैं, सियार का तत्सम है। तो सियार का तत्सम पहचानना बहुत ही महत्वपूर्ण है। ऑप्शन है सियार, श्रृंगाल, श्रृंग या सिंगार। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी श्रृंगाल, ठीक है। सियार का तत्सम क्या हो जाएगा? श्रृंगाल। पच्चीसवां प्रश्न लेते हैं दोस्तों, प्रस्तर का तद्भव शब्द है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। ऑप्शन है पत्थर, फत्तर, पत्थर या फत्तर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी पत्थर। प्रस्तर का तद्भव क्या होता है? पत्थर होता है। छब्बीसवां प्रश्न लेते हैं, इलायची का तत्सम शब्द है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो ऑप्शन है इला, एला, अला या इल्ला। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी एला। इलायची का तत्सम शब्द क्या होता है? एला होता है, और ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। सत्ताईसवां प्रश्न लेते हैं, जो शब्द संस्कृत से ज्यों के त्यों हिंदी में लिए गए हैं वे कहलाते हैं। तो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। ऑप्शन है तद्भव, तत्सम, विदेशी या देशज। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन बी तत्सम शब्द कहते हैं, ठीक है। उन्हें क्या कहते हैं? तत्सम। अट्ठाईसवां प्रश्न लेते हैं, बेल का तत्सम शब्द है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। ऑप्शन है वेल, विल्व, बिल्व या बिल्व। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी बिल्व कहते हैं, ठीक है। बेल का तत्सम रूप क्या होता है? बिल्व होता है। उनतीसवां प्रश्न लेते हैं, उल्लू का तत्सम शब्द है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। जितने भी मैंने आज लिए हैं सारे इंपॉर्टेंट है, सब जो भी आपको नहीं आते उन्हें नोट करते चलिए। तो ऑप्शन है उष्ट्र, उलूक, उलूखन या उलूक। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी उलूक। उल्लू का तत्सम रूप क्या होता है दोस्तों? उलूक होता है, ठीक है। तीसवां प्रश्न लेते हैं, चूरन का तत्सम शब्द है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो ऑप्शन है चौर, चूर्ण, चर्म या चक्षु। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन बी चूर्ण। चूरन का तत्सम शब्द क्या होता है? चूर्ण होता है। अब दोस्तों ये है अब हमारा आज का क्वेश्चन आप लोगों के लिए, पूड़ी का तत्सम शब्द है। तो ऑप्शन है पुपालिका, पूड़ी, पूरी या पूरी। तो इसका सही आंसर ज़्यादा से ज़्यादा लोग दीजिएगा, जिसका भी सही आंसर होगा उसे मैं पिन कर दूंगा, बाकी के लोग वहाँ से देख सकते हैं। और जो हमारा तत्सम तद्भव से रिलेटेड पार्ट टू आएगा उस वीडियो में मैं आपको इस क्वेश्चन का आंसर भी दे दूंगा, तो उस वीडियो को भी आप लोग ज़रूर देखिएगा।
तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो तत्सम तद्भव से रिलेटेड, ये हमारा पार्ट वन था। मुझे उम्मीद है आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और हमारे इस चैनल blackboard को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए, क्योंकि आने वाले समय में आपको और भी बेहतरीन वीडियोज़ मिलने वाली हैं। ऑलरेडी हमने हिंदी ट्रिक और हिंदी प्रैक्टिस सेट से रिलेटेड इक्यासी प्लस वीडियोज़ डाल रखे हैं, तो उन वीडियोज़ को भी आप ज़रूर देखिए playlist में जाके। अगर आपको playlist नहीं मिल रही है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हम आपको एक लिंक प्रोवाइड करेंगे जिसके ज़रिए आप playlist तक पहुंच सकते हैं। playlist का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, कमेंट में भी मिल जाएगा और वीडियो के लास्ट में भी मिल जाएगा। अगर आपका आज की वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट करिए, हम आपके क्वेश्चन का रिप्लाई ज़रूर करेंगे। दोस्तों आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज़रूर से ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए, जिस पे हम आपको content current affairs daily provide कराते रहते हैं। दोस्तों आप हमारे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करके हमारा सपोर्ट करें। आज के लिए इतना रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।